हेलो, इस वीडियो में हम php के इंट्रोडक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि php क्या है। PHP का पूरा नाम है hypertext preprocessor. ये एक ओपन सोर्स स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। आप इसे स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी बोल सकते हो। इसको website डिज़ाइनिंग में भी इस्तेमाल किया जाता है। ये एक सर्वर स्क्रिप्टिंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, क्योंकि ये लैंग्वेज सर्वर में एग्जीक्यूट होती है। इसमें भी सी, सी प्लस प्लस और जावा जैसे कोड लिखा जाता है। कोड या प्रोग्राम कंप्यूटर के अंदर एग्जीक्यूट होते हैं। इसको वेब बेस्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोल सकते हैं। इस लैंग्वेज को आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म को चलाने के लिए ये एक पावरफुल लैंग्वेज है। जैसे आप वर्डप्रेस का नाम सुने ही होंगे, इसको इस लैंग्वेज से डिज़ाइन किया गया है। आप ये तो जान ही गए होंगे कि ये कितनी पावरफुल है, क्योंकि इस लैंग्वेज से ही दुनिया की सबसे अत्यधिक खोली जाने वाली website को डिज़ाइन किया गया है, जिसके नाम से आप वाकिफ़ है फेसबुक डॉट कॉम। तो ये जो फेसबुक डॉट कॉम है, इसको PHP लैंग्वेज में डिज़ाइन किया जाता है। ये एक open source general purpose programming language भी है। इस लैंग्वेज को वेब डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। PHP को html के साथ एम्बेडेड करके यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से इसमें कुछ नए फीचर्स को भी ऐड किया जा सकता है। तो ये जितना भी काम है ये PHP में किया जाता है। तो इस वीडियो में हमने PHP क्या है इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।